दोस्तों, क्या आप भी whatsapp के ऑटो डाउनलोड से परेशान हैं? ग्रुप्स में और Friends द्वारा भेजे जाने वाले अननेसेसरी फ़ोटो वीडियोस के ऑटोमेटिक डाउनलोड होकर गैलरी में सेव होने की समस्या से परेशान हैं? तो घबराइए मत, आज के इस वीडियो में आपका ये समस्या भी दूर हो जाएगा। तो हेलो Friends, मैं हूं आपका host Raja. WhatsApp tips and tricks के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में whatsapp के कुछ ट्रिक्स के बारे में आप जानेंगे जो कि काफ़ी यूज़फुल है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला ट्रिक ये है कि ऑटो डाउनलोड को कैसे स्टॉप किया जाए। तो सबसे पहले चलिए हम आपको दिखाते हैं, whatsapp ओपन करते हैं और एक फ़ोटो को भेज कर देखते हैं। ये whatsapp मैंने ओपन कर लिया, गैलरी में गए और एक ये फ़ोटो को मैं सेंड करता हूँ। ये फ़ोटो चला गया। अब whatsapp को ओपन करते हैं। ये देखिए ऑटोमेटिक डाउनलोड हो चुका है ये फ़ोटो। इसी तरह बहुत सारे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ आते रहते हैं ग्रुप में और वो डाउनलोड होकर खुद ब खुद सेव हो जाते हैं। अब इस प्रॉब्लम से बचने का एक उपाय है। तो whatsapp को ओपन करेंगे, सबसे ऊपर 3 डॉट है उसमें जाएंगे, सेटिंग में जाएंगे, स्टोरेज एंड डाटा यहाँ पे है, यहाँ पे जाएंगे। ये देखिए, when using mobile data, when connected on wifi, when roaming, सब में ऑल मीडिया ऑल मीडिया किया हुआ है। जैसे देखिए यहाँ फ़ोटो, ऑडियो, वीडियोस और डॉक्यूमेंट सारा चेक किया हुआ है। इसको हम अनचेक कर देंगे। सपोज that आपको फ़ोटो ऑटोमेटिक डाउनलोड होकर चाहिए तो ये आप ओके कर सकते हैं, या फिर ऑडियो चाहिए, या कोई भी आपको दो या एक चीज़ चाहिए जो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो, या सारा चाहिए कि नहीं ऑटोमेटिक डाउनलोड होकर सेव होना चाहिए, तो सारा चेक कर देंगे। लेकिन मैं इसे अनचेक कर देता हूँ, ये बहुत ही इरिटेटिंग होता है। इसको ओके कर देंगे। यहाँ पर भी वही करेंगे, यहाँ भी मैं वही करूँगा। ये हमारा सेटिंग हो गया। अब फिर से फ़ोटो को भेज के देखता हूँ। ये मैं whatsapp ओपन कर लेता हूँ, गैलरी में जाएंगे। सपोज that मैं ये फ़ोटो ले लेता हूँ, इसको सेंड कर देते हैं। ये फ़ोटो हमारा चला गया। whatsapp ओपन करेंगे, ये देखिए ये फ़ोटो डाउनलोड नहीं हुआ। अब इसको जब मैं चाहूँगा तब ये डाउनलोड होगा और गैलरी में जाएगा। इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। देखा आपने, बहुत ही सिंपल है। दोस्तों अगला ट्रिक भी काफ़ी यूज़फुल है। इससे क्या होता है, चलिए हम आपको whatsapp डायरेक्ट ओपन करके दिखाता हूँ।
ये देखिए मैंने whatsapp open कर लिया। अब आप यहाँ पे देखोगे सारा जितना भी चैट मेरा हुआ है, जो रिसेंट चैट हुआ वो सारा सामने में नज़र आ रहा है। अभी क्या करना है, मान लीजिए आपकी कोई फ्रेंड है या गर्लफ्रेंड है, उसके चैट को आपको हाइड करना है, छिपाना है, ताकि कोई आपके घर का कोई बड़ा या बुज़ुर्ग या कोई रिस्पेक्टेबल पर्सन जो नहीं देखे, तो उसके लिए क्या करना होगा, नॉर्मली चैट को ऐसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ये जो बटन आपको दिख रहा है, ये आइकन जो दिख रहा है, ये आर्काइव का आइकन है। इसको प्रेस करते ही ये चैट जो है आपका आर्काइव हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे आर्काइव का एक फोल्डर बन गया है। अब नॉर्मली क्या होता है, कोई भी आपका ये whatsapp ओपन करेगा तो ये आर्काइव का फोल्डर देखकर उसको उतना कुछ समझ में नहीं आएगा। और इसका एक ये फ़ायदा है, कोई भी चैट को अगर आप आर्काइव करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन भी नहीं आता है। चलिए एक चैट को मैं आर्काइव करके दिखाता हूँ और उसे मैसेज करता हूँ। मान लीजिए मैंने ये चैट को सेलेक्ट कर लिया और इसको आर्काइव कर देता हूँ, चला गया। अभी क्या है, मैं इसको मैसेज करता हूँ। ये मैंने मैसेज कर दिया, ये चला गया। इसको बंद करके अब इसको ओपन करते हैं। अब यहाँ पे देखिए आर्काइव के ठीक सामने एक बना हुआ है, बस यही एक निशान आएगा, बाकी आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा। अब ये एक आप देखकर आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें किसी का मैसेज आया। अब इसको ओपन कीजिए और ये देखिए आपने इसको रीड कर लिया। अब इसको आप सेंड कर सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट ट्रिक मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ उसका भी कोई जवाब नहीं है, काफ़ी यूज़फुल है, आपको आगे चलकर ये काम ही आएगा। चलिए मैं whatsapp को ओपन करता हूँ और सीधा दिखा देता हूँ। ये मैंने whatsapp ओपन कर लिया और इसके एक चैट को मैं ओपन कर लेता हूँ। सपोज that आप किसी से चैट कर रहे हैं और उसका कोई मैसेज ऐसा होता है या ऐसा फ़ोटो कोई होता है जो आपको बहुत पसंद आता है। अब जब चैट होता है तो ढेर सारा मैसेज, फ़ोटोज़ चैट होकर बाकी सारा ऊपर चला जाता है, ऐसे ऊपर चला जाता है और यहाँ सामने इतना ही रहता है। तो क्या करना है कि आप कुछ खास मैसेजेस और फ़ोटोज़ को स्टार कर सकते हैं। जैसे सपोज that मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और ये चैट जो है हाई वाला जो ऑप्शन है इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे देखिए स्टार का आइकन आपको दिख रहा होगा सबसे ऊपर में, इसको जैसे आप प्रेस करोगे तो ये स्टार फोल्डर में चला जाएगा। अभी क्या है कि कितना भी चैट इसमें हो जाए, मैसेज पूरा भर जाए, आपको जैसे याद आएगा कि वो मैसेज मुझे देखना, वो फ़ोटो देखना है, तो नॉर्मली क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में 3 डॉट जो दिया हुआ है इसको क्लिक करेंगे। देखिए स्टार मैसेज का एक फोल्डर बना हुआ है, इसको ओपन करेंगे। देखिए यहाँ पर वो आ गया ना हाय, और ये अभी यहाँ पे आप देखोगे यू के ठीक सामने यहाँ जहाँ पे टाइम लिखा हुआ है 11:15 PM, इसको देखिए यहाँ पर एक एरो का निशान है। इसको जैसे क्लिक करेंगे तो आप वहीं पे चले जाएंगे जहाँ पर ये मैसेज था, जो चैट था। मान लीजिए कि आपने ये चैट किया था 2020 में और आप 21 में देखना चाह रहे हो तो डायरेक्ट वहीं पे चले जाएंगे। उसके नीचे कितना मैसेज, कौन सा मैसेज, ऊपर क्या है, सारा आपको दिख जाएगा। तो है ना ये भी काफ़ी काम का और यूज़फुल ट्रिक। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आज आपको हमारा ये ट्रिक कैसा लगा इसके बारे में comment करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.